Welcome to class and test. तो मैंने तो आप लोग को सेल मेम्ब्रेन बता दिया। अब हम लोग का नया टॉपिक है Cell Wall. और Cell Wall जो होता है यह सेल मेम्ब्रेन के ऊपर रहता है और ये मोस्टली प्लांट सेल्स में पाए जाते हैं, एनिमल सेल्स में नहीं रहते हैं। चलिए देखते हैं Cell Wall को। Cell Wall क्या है? तो आउटर मोस्ट, सबसे बाहरी जो है आपका रक्षा कवच, वह Cell Wall होता है, रिजिड होता है, प्रोटेक्टिव है एंड सपोर्टिव। ये आपका Cell Wall का गुण है। पहला outer most, second rigid, third protective and fourth supportive layer. ठीक है ना, ये चार गुण है, प्रॉपर्टी है Cell Wall के। और फाउंड इन प्लांट सेल्स, जितने भी प्लांट सेल्स है उसमें पाए जाते हैं, बैक्टीरिया में देखे गए हैं, साइनोबैक्टीरिया में देखे जाते हैं, साइनोबैक्टीरिया में देखे गए हैं, और कुछ प्रोटिस्ट्स हैं जहां यह Cell Wall पाया जाता है। तो ये भी आप ध्यान देंगे कि कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो number one plant cells, number two bacteria, number three आप देखते हैं तो साइनोबैक्टीरिया एंड नंबर फोर प्रोटिस्ट्स में Cell Wall पाए जाते हैं। Cell Wall पाए कहाँ नहीं जाते हैं? तो एनिमल सेल्स में Cell Wall नहीं पाए जाते हैं। किसी भी एनिमल सेल्स को Cell Wall की आवश्यकता नहीं है। और इसकी खोज जो की गई है वह रॉबर्ट हुक के द्वारा। रॉबर्ट हुक ने 1665 में, ठीक है ना, Cell Wall की डिस्कवरी की है। और इसकी जो थिकनेस होती है Cell Wall की, वो मोटाई जो होती है वैरी करती है 0.1 माइक्रोमीटर से 10 माइक्रोमीटर तक। ओके, तो ये देखिए, और इसका जो केमिकल कंपोजिशन जो होता है Cell Wall का, केमिकली जो Cell Wall होते हैं इसका केमिकल कंपोजिशन यह बना हुआ होता है। तो Cell Wall में अगर आप देखेंगे तो 60% भाग Cell Wall का क्या होता है, वाटर, 60% वाटर होते हैं और सेल्यूलोज 10 से 15% होते हैं in the form of fibrils, fibrils के रूप में रहते हैं सेल्यूलोज, और ये 10 से 15% मौजूद होता है Cell Wall में। हेमी सेल्यूलोज 5 टू 10% होते हैं और pectic substance 2 to 8% होते हैं। प्रोटीन्स जो होते हैं वो मात्र 1 से 2% ही रहता है और लिपिड्स 0.5 से 3%। तो सबसे ज़्यादा मात्रा अगर किसी की है तो वो होती है वाटर की Cell Wall में 60%, ओके, और सेल्यूलोज उसके बाद नंबर 2 पोजीशन पर रहता है 10 टू 15%, और नंबर 3 पोजीशन पर रहता है हेमी सेल्यूलोज, सेल्यूलोज का भाई है हेमी सेल्यूलोज जो नंबर 3 पोजीशन पर है 5 टू 10%, और फोर्थ पोजीशन पर है pectic substance 2 to 8%, और फिफ्थ पोजीशन पर है प्रोटीन्स 1 टू 2%, और लिपिड्स की मात्रा बहुत कम होती है 0.5 से 3%। आवश्यकता अनुसार ये वेरी करते हैं। तो ये देखिए केमिकल कंपोजिशन।
और प्लांट Cell Wall को यदि आप क्रॉस सेक्शनली देखना शुरू कीजिएगा तो आप पाइएगा क्या कि प्लांट Cell Wall जो है उसी में हम लोग डिवाइड करते हैं दो भाग में, एक तो प्राइमरी Cell Wall और दूसरा सेकेंडरी Cell Wall. दो भाग में प्लांट सेल्स को हम लोग डिवाइड करते हैं। अगर इसका बाहरी भाग देखिएगा तो वो होता है प्राइमरी वॉल। जैसे जैसे अंदर की तरफ जाइएगा वैसे वैसे आपको इसे डिवाइड करते हैं। और सेकेंडरी Cell Wall को हम लोग तीन भाग में डिवाइड करते हैं, S one, S two and S three. S three जो होता है वो सबसे इनर पार्ट होता है सेकेंडरी वॉल, एस टू जो होता है उसके बाहर रहता है, ठीक है, और एस वन जो होता है वह भी उसके बाहर होता है। क्लियर? तो इस तरह से आपको जो होते हैं प्राइमरी Cell Wall और सेकेंडरी Cell Wall होते हैं, और सेकेंडरी Cell Wall को हम लोग तीन भाग में डिवाइड किए। यानी Cell Wall को जब आप स्टडी करेंगे और उसे किसी भी प्लांट्स के Cell Wall को क्रॉस सेक्शनली काटेंगे तो सबसे पहले आपको सबसे बाहर में दिखाई देगा प्राइमरी Cell Wall, उसके अंदर रहेगा secondary S wall S one layer, फिर उसके अंदर का जो लेयर रहेगा वह रहेगा एस टू लेयर, और सबसे अंदर का लेयर जो रहेगा वह रहता है एस थ्री लेयर रहता है प्लांट Cell Wall का। और प्राइमरी Cell Wall को पहले हम लोग देखते हैं, अध्ययन करते हैं प्राइमरी Cell Wall. तो प्राइमरी Cell Wall जो है यह आपका आउटर पार्ट है, Cell Wall का आउटर पार्ट होता है कौन? Primary Cell Wall. और ये थिनर होता है, इसकी जो मोटाई होती है ये पतला होता है। ये Cell Wall secondary Cell Wall की तुलना में क्या होता है, पतला होता है, थिनर होता है, एक से तीन माइक्रोमीटर। और प्राइमरी Cell Wall होता है यानी नया नया तैयार होता है, इसलिए यह इलास्टिक होता है एंड लिविंग कोट होता है, इलास्टिक और लिविंग होता है यानी जीवित रहता है, ठीक है ना। इलास्टिक है और क्या है, लिविंग कोट होते हैं प्राइमरी Cell Wall. ये नए नए होते हैं, नया नया इनका फॉर्मेशन होता है, इसलिए इसमें इलास्टिसिटी भी पाई जाती है और जीवित है तो आपको इलास्टिसिटी रहेगी ही रहेगी। और ये जो मौजूद होता है प्राइमरी Cell Wall या meristematic dividing and parenchymatal cell में मौजूद रहता है। ये भी आपको ध्यान देने का चीज़ है कि Cell Wall जो है वह मेरिस्टेमेटिक डिवाइडिंग सेल में और पैरेन्काइमल सेल्स में मौजूद रहते हैं। केमिकली अगर आप देखिए तो यह बना हुआ होता है सेलुलोज का, number one cellulose, number two hemicellulose, number three pectins और नंबर चार प्रोटीन्स। केमिकली यह किन किन चीज़ों का बना हुआ होता है यह तो मैंने आपको बताया ही था अभी कि Cell Wall जो होते हैं वो बने हुए होते हैं किस किस चीज़ के। तो नंबर वन आपको बने हुए हैं cellulose, number two hemicellulose, pectic substance, proteins और लिपिड्स के Cell Wall बने हुए होते हैं और वाटर भी इनमें होता है सिक्सटी परसेंट। तो ये तो आपने अभी देखा। तो और जो सेकेंडरी Cell Wall होता है, प्राइमरी Cell Wall में अगर आप देखेंगे तो प्राइमरी Cell Wall जो था उसमें आपको मौजूद रहते हैं सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज, पेक्टिन्स और प्रोटीन्स। ये जो है ये आपको बनाते हैं क्या, एक दो तीन चार चीज मिल करके ये आपको बनाएँगे क्या, प्राइमरी Cell Wall. अब प्राइमरी Cell Wall किस चीज का बना हुआ होता है, कहाँ होता है, ये तो आपने देख लिया है ना। ये जो पार्ट है ये है प्राइमरी Cell Wall, है ना, ये प्राइमरी Cell Wall हो गया सबसे बाहर, और इसके अंदर ये जो वन टू थ्री ये क्या है, सेकेंडरी Cell Wall. ये हो गया एस वन हो गया, एस वन, ये एस टू, और सबसे अंदर वाला पोर्शन हो गया एस थ्री। क्लियर। और it lies inner to primary cell wall. Secondary cell wall क्या होता है, प्राइमरी Cell Wall के अंडर में होता है, अंदर होता है। और यह जो देखा गया है कि primary cell, secondary Cell Wall जो है यह आपको मैच्योर और नॉन डिवाइडिंग सेल्स में पाया जाता है। प्राइमरी सेल्स वाल जो होते हैं वो लिविंग पार्ट में पाए जाते हैं, मेरिस्टेमेटिक एंड पेरेन्काइमल सेल में, लेकिन सेकेंडरी Cell Wall कहाँ पाए जाते हैं, मैच्योर और नॉन डिवाइडिंग सेल्स, जैसे कि आपको प्लांट्स के ट्रैकाइड्स में देखे जाएँगे, वेसल्स में देखे जाते हैं, कॉलेनकाइमल और स्क्लेरेनकाइमल सेल्स। यहाँ पर आपको सेकेंडरी सेल्स पाए जाते हैं। सेकेंडरी Cell Wall जो है, ये जो सेकेंडरी Cell Wall है ये कहाँ कहाँ पाया जाएगा, tracheids, vessels, collenchymal and sclerenchymal cells में देखे जाते हैं। और सेकेंडरी Cell Wall जो होता है यह प्राइमरी Cell Wall की तुलना में थिकर होता है, मोटा होता है, पाँच से दस माइक्रोमीटर यह मोटा होता है। और is formed of three layers, और इसको तीन लेयर्स में लोग डिवाइड किए हैं, S one, S two and S three, in which the macrofibrils are oriented in different directions. और यहाँ आप जो ये बनता है ना, तो ये मैक्रोफाइब्रिल्स के द्वारा बनता है, और इसका डायरेक्शन देखिएगा ना हर एक में अलग अलग होगा। यहाँ देखिए एस वन में डायरेक्शन आप देखिए कुछ इस तरह से है, तो एस टू का डायरेक्शन देखिए इस तरह से लंबे लंबे है, है ना। तो एस थ्री में देखिएगा डायरेक्शन कुछ इस तरह से अलग अलग, माने तीनों का जो डायरेक्शन देखिएगा एस वन और एस टू और एस थ्री में, वो माइक्रोफाइब्रिल्स का डायरेक्शन अलग अलग में रहता है, जिससे कि हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि कौन एस वन है, कौन एस टू है और कौन एस थ्री है। अब सेक-, जो सेकेंडरी Cell Wall होते हैं उसे तो हमने तीन भाग में डिवाइड कर ही दिया है, एस वन, एस टू और एस थ्री, है ना। तो ये आपका एस वन हो गया, ये एस टू हो गया, ये एस थ्री हो गया। आप देख सकते हो एस वन, एस टू और एस थ्री सबसे अंदर में, ओके। और प्लांट Cell Wall के अंदर में प्ला-, आपको क्या रहेगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और उसके अंदर में जाकर के सेल रहता है, यानी कितना सुरक्षा से सेल को रखा जाता है ये आप सोच सकते हैं।
अब प्राइमरी Cell Wall किस चीज़ का बना हुआ है ये तो आपको मालूम हो गया, लेकिन सेकेंडरी Cell Wall जो फॉर्म करता है, सेकेंडरी Cell Wall जो फॉर्म करेगा वो सिर्फ सेलुलोज और हेमी सेलुलोज का बना हुआ होता है। सेकेंडरी Cell Wall का कारण है क्या है कि यह सेलुलोज और सिर्फ हेमी सेलुलोज का बना हुआ होता है, क्योंकि यह मैच्योर होता है, नॉन डिवाइडिंग होता है, और इसका काम है क्या कि पूरे सेल्स को रिजिडिटी प्रदान करता है। स्ट्रेंथ और रिजिडिटी प्रदान करने का कार्य जो है वो यही करता है। और इसके लिए इसमें सेलुलोज और हेमी सेलुलोज के अलावा भी कुछ स्पेशल और भी कुछ केमिकल्स है जो पाए जाते हैं। तो सेकेंडरी Cell Wall बने हुए होते हैं किस चीज के, सेलुलोज और हेमी सेलुलोज के, और deposited with water proof suberin in cork cells. और कॉर्क सेल्स में देखिएगा तो उस पर एक सुबेरिन का लेयर भी चढ़ा हुआ रहता है। किस पर? कॉर्क सेल में, स्पेशली कॉर्क सेल्स में एक सुबेरिन का लेयर चढ़ता है, जिसके चलते यह इसे कॉर्क सेल्स को क्या करता है, वाटर प्रूफ बनाता है। आप देखिएगा cutin on all the aerial parts of plants, जितने भी एरियल पार्ट्स हैं उसमें उसके Cell Wall पर क्यूटिन पाए जाते हैं। और जितने भी वुडी पार्ट्स प्लांट्स हैं, लकड़ी जिससे हम लोग प्राप्त करते हैं, उस पर या तो लिग्निन रहेगा और सिलिका इन ग्रासेज, और ग्रास पर क्या पाए जाते हैं, सिलिका देखे जाते हैं, ठीक है। ग्लास ग्रासेज के जो सेल रहेंगे उसमें सिलिका और वुडी प्लांट्स के सेल में लिग्निन देखे जाते हैं। क्यों? क्योंकि लिग्निन जो है उसका काम है स्ट्रेंथ और रिजिडिटी प्रदान करना। तो जो भी आपके घर में दरवाजे लगते हैं, ठीक है ना, वो मोस्टली सेकेंडरी Cell Wall के बने हुए होते हैं और वही रिजिडिटी देता है। और उसमें सेलुलोज और हेमी सेलुलोज का तो बना हुआ है ही, लेकिन उसके ऊपर एक लिग्निन का भी लेयर, लेयर रहता है। Suberin and cutin cause water proofing cell wall, और उस पर सुबेरिन और क्यूटिन भी अगर मौजूद है तो वो क्या करता है, उसको वाटर प्रूफिंग देता है Cell Wall को। यानी अलग-अलग केमिकल्स की मदद से Cell Wall जो है वो बहुत मजबूत हो जाता है, और ये है सेकेंडरी Cell Wall का फंक्शन। तो सेकेंडरी सेल, Cell Wall जो होते हैं उस पर सेलुलोज और हेमी सेलुलोज तो रहते ही हैं, साथ में लिग्निन भी देखा जाता है, सुबेरिन भी रहता है और क्यूटिन भी रहते हैं। लिग्निन का काम है स्ट्रेंथ और रिजिडिटी देना, ये ध्यान देंगे। लिग्निन का काम क्या है, स्ट्रेंथ और रिजिडिटी देना। सुबेरिन और क्यूटिन का काम है वाटर प्रूफिंग बनाना Cell Wall को। और आपने तो देख लिया कि Cell Wall कैसे बनता है। अब एक सेल को दूसरे सेल से यदि कोई जोड़ता है तो वो करता है काम, वो काम है मिडिल लैमेला का। मिडिल लैमेला क्या करता है, यह एक बाइंडिंग लेयर है, यह दो व्यक्तियों को जोड़ने का काम करता है, तो बाइंडिंग लेयर, ठीक है ना। बाइंडिंग लेयर कौन है, middle lamella. Between the cell wall of adjacent plant cells and is the joint secretion of both the cells. जैसे कि आपको दो कोई भी गत्ते के टुकड़े को या प्लास्टिक के टुकड़े को यदि आपको अटैच करना है तो वहाँ पर आप क्या लगाते हैं, गोंद लगाते हैं और उस गोंद के द्वारा उसे अटैच करते हैं। तो यह गोंद का जो काम करता है वो कौन करता है, मिडिल लैमला, वह मिडिल लैमला होता है। जैसे आप देखिए ये Cell Wall है और यहाँ पर ये मिडिल लैमला रहता है जो कि एक सेल को दूसरे सेल से अटैच कराता है। It is chemically formed of pectates of calcium and magnesium. और मिडिल लैमला जो बना हुआ होता है pectates of calcium and magnesium का, ताकि यह गोंद की तरह कार्य करे और एक सेल को दूसरे सेल से अटैच कर सके। तो यह भी ध्यान देने का चीज है कि मिडिल लैमला किसका बना होता है, pectates of calcium and magnesium का बना हुआ होता है। और middle lamella absent on free surface, free surface पर एब्सेंट होता है। यदि यहाँ पर इधर कोई सेल नहीं है, ठीक है ना, तो इस साइड में मिडिल लैमला नहीं रहेगा। मिडिल लैमला वहीं पर पाया जाएगा, गोंद वहीं लगाया जाएगा जहाँ पर से कि आपको एक दूसरे सेल से अटैच करना है। यानी कह सकते हैं कि मिडिल लैमला क्या है, तो एक तरह का गोंद की तरह कार्य करता है। अब आप देखिए प्लाज्मोडेस्माटा क्या होता है। प्लाज्मोडेस्माटा, प्लाज्मोडेस्माटा क्या है ना कि एक सेल से दूसरे सेल्स में यदि कुछ आदान प्रदान कराना है तो ये साइटोप्लाज्म के द्वारा भी आदान प्रदान होता है। तो यहाँ पर ये जो गैपिंग है और यहाँ से जो जा रहा है, तो ये हम लोग छिद्र को यहाँ पर इसे कहते हैं प्लाज्मोडेस्माटा। और अगर Cell Wall के थ्रू आपको कोई भी ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है तो यहाँ पर एक इस तरह से एक पाया जाएगा रस्सी, जो कि ये कहलाता है क्या, प्लाज्मोडेस्माटा। तो दो तरह के पाथवे होते हैं, ठीक है ना। यदि Cell Wall के थ्रू ट्रांसफर हो मटेरियल्स को, एक्सचेंज हो, तो उसको कहते हैं हम लोग एपोप्लास्टिक पाथवे, ठीक है ना। एपोप्लास्टिक पाथवे किसके थ्रू होते हैं, थ्रू Cell Wall, प्लाज्मोडेस्माटा। और सिम्प्लास्टिक पाथवे जो है वह देखा जाता है थ्रू साइटोप्लाज्म। और सिम्प्लास्टिक पाथवे अगर है तो वो साइटोप्लाज्म के थ्रू और ये प्लाज्मोडेस्माटा के माध्यम से होता है। प्लाज्मोडेस्माटा जो है वह साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड्स है, these are cytoplasmic strands, है ना। साइटोप्लाज्मिक ये स्ट्रैंड्स है, रस्सी है, which act as intercellular junctions, जो क्या करते हैं, इंटरसेलुलर जंक्शंस के कार्य करते हैं ये प्लाज्मोडेस्माटा, ठीक है। यदि ये Cell Wall में पाया जा रहा है, यदि प्लाज्मोडेस्माटा Cell Wall में पाया जा रहा है तो वहां पर एपोप्लास्टिक पाथवे पाया जाएगा। और यदि आपको यहाँ पर आपको साइटोप्लाज्म के थ्रू हो रहा है तो उसको कहते हैं symplastic pathway. Between the adjacent plant cell, adjacent plant cell Plant cell and pass through symplastic areas where secondary cell wall is absent. और यदि सेकेंडरी Cell Wall यहाँ पर एब्सेंट है, यदि सेकेंडरी Cell Wall नहीं है, तो वहाँ पर जो पाथ हो, वहाँ पर जो पैसेज होगा, ठीक है ना, कोई भी मटेरियल्स का, वो सिम्प्लास्टिक पाथवे के थ्रू होगा। और यदि Cell Wall है तो वो एपोप्लास्टिक पाथवे के थ्रू आपको ट्रांसफर होता है। एक तरह का यह साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड्स है, यानी कहने का अर्थ एक ऐसा ये रस्सी है जिसके माध्यम से एक से दूसरे में मटेरियल्स का ट्रांसफर होता है। एक ऐसी पाइप की नली है जिसका ट्रांसफर होता है। और यदि यह पाइप की नली जो है आपको साइटोप्लाज्म के बीच मध्य से होकर गुजरता है तो उसे हम लोग कहते हैं क्या, सिम्प्लास्टिक पाथवे। और यदि वह पाइप की नली आपको सेकेंडरी Cell Wall के थ्रू कर से गुजरती है तो जहां पर यह मिलती है उस बिंदु को कहते हैं प्लाज्मोडेस्माटा, ठीक है। और वो जो मूवमेंट होता है उसे कहते हैं हम लोग क्या, एपोप्लास्टिक पाथवे। और प्लाज्मोडेस्माटा जो है, प्रत्येक जो प्लाज्मोडेस्माटा होता है फॉर्म्ड होता है सिंपल और ब्रांच डेस्मोट्यूब्यूल्स का। प्लाज्मोडेस्माटा बनता है किससे, तो डेस्मोट्यूब्यूल से बनता है, connecting with endoplasmic reticulum of the adjoining cells. और यह जो प्लाज्मोडेस्माटा जो बनता है डेस्मोट्यूब्यूल से, ये जो डेस्मोट्यूब्यूल्स है इस डेस्मोट्यूब्यूल से बनता है। और ये जो डेस्मोट्यूब्यूल्स है ये आपको सेल में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से अटैच रहते हैं, जहां से कि सेल्स को आपको पूरा एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स का आदान प्रदान कराया जाता है, ठीक है ना। और फिर ये आपका डेस्मोट्यूब्यूल से, और ये चाहे तो बगल का जो सेल है उसको फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को ये ट्रांसफर कराया गया। These help in exchange of materials between the cells, यह आपको मटेरियल्स को एक्सचेंज करने में मदद करता है सेल्स के एक सेल से दूसरे सेल में। अब आप देखिए cell wall in other organisms, और भी जो ऑर्गेनिज्म्स हैं उसमें जो Cell Wall होते हैं, होते तो हैं सेम लगभग ऐसे ही, लेकिन थोड़ा हल्का फुल्का कंपोजिशन चेंज हो सकता है according to his their body. जैसे कि फंजाई में अगर देखो तो in most of members of fungi the cell wall is formed of chitin fungal cellulose. Fungi का जो Cell Wall देखा गया है कि फंजाई का जो Cell Wall होता है वो बना हुआ होता है काइटिन का, जिसे कि हम लोग कहते हैं फंगल सेल्यूलोज। क्या उसे कहते हैं? फंगल सेल्यूलोज काइटिन का बना होता है। लेकिन अगर आप मेंबर्स ऑफ क्लास फाइकोमेसेट्स को देखिए, जैसे कि सैप्रोलेग्निया को देखिए, वहां Cell Wall बना हुआ है सेल्यूलोज का। और भी जो मेंबर्स हैं फाइकोमेसेट्स के, जैसे कि सैप्रोलेग्निया है, वो बना हुआ होता है किस चीज का, वहां Cell Wall बना हुआ होता है सेल्यूलोज का।
लेकिन फंजाई का Cell Wall बना हुआ होता है किस चीज का? काइटिन का, फंगल सेलुलोज का, ये आपको याद रखना है। दूसरा आप देखिए प्रोकैरियोट्स में, तो प्रोकैरियोट्स का जो Cell Wall होता है मेनली फॉर्म्ड ऑफ पेप्टाइडोग्लाइकन, वह बना हुआ होता है किसका? पेप्टाइडोग्लाइकन का। सिर्फ इसका एक एक्सेप्शन है क्या? माइकोप्लाज्मा पीपीएलओ, जहां पर कि Cell Wall ही एब्सेंट होता है, माइकोप्लाज्मा में Cell Wall एब्सेंट होता है। बाकी जितने भी प्रोकैरियोट्स हैं उन सभी में Cell Wall होते हैं और वो Cell Wall बने हुए होते हैं किस चीज के? पेप्टाइडोग्लाइकन के बने रहते हैं। अगर आप एल्गी को देखिए, इन एल्गी तो cell wall is formed of cellulose, galactans, mannans and minerals के बने होते हैं सी ओ सी ओ थ्री के। तो एल्गी में जो Cell Wall होते हैं, एल्गी का यदि आप Cell Wall देखिए तो वो किस चीज का बना हुआ होता है? सेलुलोज, गैलेक्टेंस, मैनन्स और मिनरल्स सी ए सी ओ थ्री का। तो ये भी आपको याद रखना होगा, एग्जाम में आता है बहुत। फंजाई का Cell Wall जो है वो काइटिन, फंगल सेलुलोज का बना हुआ होता है। प्रोकैरियोट्स में जो Cell Wall बने हुए होते हैं वो पेप्टाइड ग्लाइकन का बने होते हैं, क्लियर है। और माइकोप्लाज्मा पीपीएलओ में Cell Wall एब्सेंट होता है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखने होंगे Cell Wall के। और Cell Wall का जो ओरिजिन अगर आप देखने शुरू कीजिए तो आप देखते हैं कि ओरिजिन ऑफ Cell Wall जो है, new cell wall is form during cytokinesis. नया Cell Wall जब भी बनता है कब? तो cytokinesis of plant cell division. Plant cell का जब डिवीजन होता है और सेल प्लेट फॉर्मेशन होता है, बाई सेल प्लेट फॉर्मेशन, तो साइटोकाइनेसिस के दौरान ही आपका Cell Wall का फॉर्मेशन होता है। तो ये भी आपको याद रखना है कि प्लांट सेल डिवीजन के साइटोकाइनेसिस में आपका Cell Wall का फॉर्मेशन होता है। A number of elements called phragmoplasts line up at equator and fuse to form a cell plate. Phragmoplast, ये देखिए नंबर ऑफ लाइंस ये आ गया, जिसको कि हम लोग फ्रैग्मोप्लास्ट कहते हैं, और फ्यूज करके बना लेते हैं क्या, एक सेल प्लेट, है ना, सेल प्लेट बना लिए, which finally grow on both sides and forms middle lamella. और फाइनली ये ग्रो करता है और आपको मिडिल लैमेला ये बनाता है। और the middle lamella is deposited with cellulose it is to form cell wall. और फिर वह मिडिल लैमेला पर Cell Wall depo-, cellulose deposit होता है और भी क्यूटिन सुबेरिन वगैरह डिपोजिट करते हैं और धीरे धीरे वो Cell Wall बनाते हैं। प्राइमरी Cell Wall पहले बनेगा फिर सेकेंडरी Cell Wall बनेगा। यानी कहने का अर्थ है कि साइटोकाइनेसिस प्रक्रिया के दौरान Cell Wall जो बनता है उसमें सबसे पहला आपको मिडिल लैमेला बनेगा, ठीक है, फिर मिडिल लैमेला से आपको प्राइमरी Cell Wall बनेगा और फिर प्राइमरी Cell Wall के अंदर फिर आपको सेकेंडरी Cell Wall बनते हैं, है ना। और सेकेंडरी Cell Wall तो हम जानते हैं कि नॉन लिविंग है, प्राइमरी Cell Wall लिविंग हो गया, क्लियर।
और फंक्शंस ऑफ Cell Wall अगर आप स्टडी करना शुरू कीजिए तो आप पाएँगे क्या कि it provides protection to inner contents from mechanical injuries and entry of germs. Cell Wall होता ही इसलिए है ताकि प्रोटेक्शन प्रदान करे सेल्स को और किसी भी तरह का जर्म्स का अटैक, बैक्टीरिया का अटैक या मौसम के अटैक से उसे बचाए। It provides mechanical support या मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड्स कराता है Cell Wall, क्योंकि इस पर आपको लेयर चढ़े रहते हैं क्यूटीन के, है ना, लिग्निन के। It maintain shape of the cells और ये सेल्स को शेप मेंटेन करता है। Cell Wall of root hair helps in absorption of water and minerals from the soil. और रूट हेयर का जो Cell Wall होता है, रूट हेयर का जो Cell Wall होता है, ठीक है ना, वो क्या करता है, वाटर को एब्जॉर्प्शन करता है और मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन करने में मदद करता है। क-, किसका हेयर, कौन सा, रूट हेयर का Cell Wall. और आप ध्यान से देखिए तो सुबीर, सुबेरिन और क्यूटीन आपको इवेपोरेशन ऑफ वाटर से बचाते हैं। क्यों? क्योंकि सुबेरिन और क्यूटीन जो है ये वाटर को बहुत बड़े दुश्मन है, ये वाटर को इस पार से उस पार होने नहीं देंगे और जिसके चलते पत्तियों से, ठीक है ना, आपको आसानी से प्लांट्स, जो प्लांट के पत्तियों से आसानी से वाटर का इवेपोरेशन नहीं हो सकता है। It prevents undue expansion of the cell, और सेल के अत्यधिक एक्सपेंशन को भी यह आपको रोकता है कि ये नहीं भाई कि अभी फैला हुआ है फिर थोड़ा देर में सिकुड़ जाएगा या सिकुड़ा हुआ है तो बहुत तेजी से फैल जाएगा। इन सब चीज़ों को एक्सपेंशन से आपको बचाने वाला कोई अगर है तो वो है हमारा Cell Wall. यानी Cell Wall का तो पूरा काम ही है भाई कि बाउंड्री बना दिए कि ये भाई ये मेरा ज़मीन है, है ना, तो ज़मीन की बाउंड्री है Cell Wall, और ये बहुत मोटी बाउंड्री होती है, ठीक है, ये बहुत मोटी बाउंड्री होती है। It is involve in many enzymatic activities, और बहुत सारी एंजाइमेटिक एक्टिविटीज में भी यह भाग लेता है यदि Cell Wall हमारा लिविंग है तो। Help in cellular interactions and barrier to under undesirable macromolecules, और सेलुलर इंटरेक्शंस में यह भाग लेता है जो कि हम लोगों ने बताया ही था। It exerts inward wall pressure to resist turgor pressure so as to prevent bursting of cells, और सेल्स को ब्रस्ट करने से भी बचाता है कौन, यह हमारा Cell Wall, एकदम बाउंड्री वॉल की तरह काम करता है, जैसे आपके घर का बाउंड्री वॉल होता है ना, वैसे ही यह होता है। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Cell Coat Glycocalyx. और यह जो Glycocalyx जो पाया जाता है, कुछ प्रोटिस्टन्स हैं और एनिमल सेल्स हैं, उसी में यह Cell Coat देखा गया है, जिसे कि हम लोग Glycocalyx कहते हैं। और ये जो Cell Coat होता है यह फिलामेंटस लेयर है किसका, ओलिगोसैकेराइड्स का। ये जो फिलामेंटस लेयर जो आप देख रहे हैं ये ओलिगोसैकेराइड्स का बना हुआ है, जिसे कि हम लोग कहते हैं क्या, Glycocalyx. और यह प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर रहता है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को मजबूती देने के लिए ये outside of the plasma membrane, plasma membrane के बाहर ये प्रेजेंट रहता है। फिलामेंटस लेयर होता है ओलिगोसैकेराइड्स का। और इसका जो फंक्शन होता है ये मेनली फंक्शन होता है कि Cell Coat Glycocalyx plasma membrane को मजबूती प्रदान करना ही मुख्यतः इसका कार्य होता है। Protects the plasma membrane and it helps in recognition of cells and allow histocompatible cells to form tissue. Cells को रिकॉग्नाइज कराता है कि भाई तुम्हारा काम है टिश्यू बनाना, हिस्टोकम्पैटिबल सेल्स को to form tissue. It provide shape to the cell, cell को एक शेप भी प्रोवाइड कराता है। And it helps in recognition of microbes for defence, और माइक्रोब्स को रिकॉग्नाइज कराता है और डिफेंस में भी ये प्रोटेक्शन करवाता है। और it plays important role in blood grouping, blood grouping में ये अपना भूमिका अदा करता है। और cancer and rejection of transplanted organs, यहाँ पर यह जो Cell Coat Glycocalyx है अपनी भूमिका अदा करता है। ओके, थैंक यू। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग आगे मिलेंगे।